नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका storyzhub पे। आज की कहानी एक ऐसे प्लेन hijacking की है जिसे hijack करने वाला कौन था वो आज तक पता नहीं चल पाया। साल था 1971, तारीख थी 24 नवंबर। अमेरिका में नॉर्थ वेस्ट ओरिएंट एयरलाइंस की एक फ्लाइट पोर्टलैंड शहर से टेक ऑफ करती है। ये एक छोटी दूरी की फ्लाइट थी, तकरीबन आधे घंटे की, जो पास ही के सियाटेल शहर में जा रही थी और इसमें सिर्फ 36 पैसेंजर्स और 6 क्रू मेंबर्स थे। लेकिन ये सब लोग इस बात से अनजान थे कि आज यहाँ इनके बीच इस हवाई जहाज में एक हाईजैकर भी इनके साथ सफर कर रहा है। एक इंसान जिसका नाम था db cooper. दिखने में ये हाईजेकर बिल्कुल एक नॉर्मल बिजनेसमैन की तरह लगता था। सूट, व्हाइट शर्ट, ब्लैक पैंट्स और इसकी उम्र करीब 40 की थी। लेकिन ये जानबूझकर प्लेन की बिल्कुल आखिरी सीट में बैठा था। सीट नंबर 18 इ। जैसे ही हवाई जहाज उड़ान भरता है, ये इंसान अपनी इंट्रोडक्शन देता है। वहां मौजूद एक एयर होस्टेस को कहता है कि मेरा नाम डेम कूपर है। उस एयर होस्टेस का नाम था फ्लोरेंस शेफनर। कूपर ने उसी समय फ्लोरेंस को एक नोट दिया। एयर होस्टेस फ्लोरेंस लगभग 23 साल की थी। फ्लोरेंस को लगा कि ये बंदा उसके साथ फ्लर्ट करने की कोशिश कर रहा है, तो उसने उस नोट को लिया और बिना पढ़े अपने पास रख लिया। ऐसा करते देख कूपर ने कहा, मिस, मुझे लगता है कि आपको ये नोट पढ़ लेना चाहिए क्योंकि मेरे पास एक बॉम्ब है। फ्लोरेंस ने जब उस नोट को खोला तो उसमें साफ साफ हैंडराइटिंग में लिखा हुआ था, Miss, I have a bomb in my briefcase and I want you to sit with me. Florence Cooper के साइड में चुपचाप बैठ जाती है, लेकिन उन्हें अभी भी यकीन नहीं था कि एक्चुअली में इसके पास बॉम्ब हो सकता है। तभी कूपर अपना सूटकेस खोलकर सामने दिखाता है। कुछ लाल लाल से सिलेंडर्स, तारे और एक बड़ी सिलिंड्रिकल बैटरी रखी हुई थी सूटकेस में। इसमें कोई शक नहीं कि एक बॉम्ब ही है। कूपर अपनी डिमांड एयर होस्टेस के सामने रखता है। मुझे $2 लाख चाहिए आज शाम 5 बजे तक, वो भी कैश में। सारे कैश को एक बैग में रखकर मुझे चाहिए और साथ ही साथ 2 पीछे के पैराशूट और 2 आगे के पैराशूट मुझे चाहिए। जब हम लैंड करेंगे तो एक फ्यूल ट्रक तैयार रहना चाहिए रिफ्यूलिंग करने के लिए इस प्लेन की, और कुछ भी उटपटांग चीजें ट्राई मत करना, नहीं तो मैं इस पूरे हवाई जहाज को बम से उड़ा दूंगा। प्लेन में बैठे बाकी पैसेंजर्स को अभी भी ये सब पता नहीं था और एयर होस्टेस फ्लोरेंस चाहती भी नहीं थी कि बाकी पैसेंजर्स को भी पता ना चले। वो चुपचाप से प्लेन की कॉकपिट में जाती है और कूपर का नोट प्लेन के पायलट्स को दिखाती है। एक दूसरी एयर होस्टेस टीना मकलो को भी ये बात बताई जाती है।
और वो जाकर कूपर के साइड में बैठ जाती है। इन दोनों एयर होस्टेस की मदद से कूपर और प्लेन की कॉकपिट के बीच में कांटेक्ट मेंटेन रहता है। पायलट से बात एयर ट्रैफिक कंट्रोलर को बताते हैं और जल्दी ये खबर पहुंच जाती है एयरलाइन के प्रेसिडेंट डोनाल्ड नायर के पास। वो यहाँ पर डिसीजन मेकर थे और वो एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग फैसला लेते हैं। कहते हैं कि कूपर को लेकर पूरी सहमति दिखाई जाए, जो भी हाईजैकर की डिमांड है हम उसकी सारी डिमांड्स पूरी करेंगे। FBI के साथ कोऑर्डिनेट करके वो एक सियाटल के बैंक के साथ बात करते हैं पैसे अरेंज करने के लिए। बैंक के पास ऐसी इमरजेंसी के लिए एक बड़ा पैसे का बंच रखा था और इस पैसे के बंच में एक बड़ी खास बात भी थी। इस बंडल में जितने भी नोट थे उन सब के नंबर्स बैंक और अथॉरिटी ने अपने डाटा में लिख रखे थे। लेकिन एक दूसरा सवाल यहाँ पर आपके मन में जरूर आ रहा होगा, आखिर एयरलाइन के प्रेसिडेंट ने यह फैसला क्यों लिया कि हाईजैकर्स के साथ कोऑपरेट किया जाए? इसके पीछे कारण था रेपुटेशन। एयरलाइन के प्रेसिडेंट नहीं चाहते थे कि hijack की खबर दुनिया भर में फैले और कंपनी को इस वजह से नुकसान उठाना पड़े। इसलिए इस मुद्दे को दबाए रखने के लिए वो हाईजैकर की डिमांड्स को पूरा करने के लिए तैयार थे। प्रॉब्लम बस यहाँ पर ये थी कि पैसे को अरेंज करने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए था, लेकिन ये फ्लाइट सिर्फ आधे घंटे की ही थी। तो पायलट्स को यहाँ पर कहा जाता है कि प्लेन को नीचे उतारने की जगह हवा में ही गोल गोल घुमाते रहो। सियाटल के पास जब तक हम जमीन पर पैसे का इंतजाम नहीं कर लेते, ये आधे घंटे की फ्लाइट धीरे धीरे 3 घंटे की फ्लाइट बन जाती है। पैसेंजर्स अभी भी इस बात से अनजान थे कि यहाँ पर क्या हो रहा है। फ्लाइट के पायलट से अनाउंसमेंट करके बताया कि हम माइनर टेक्निकल डिफिकल्टीज फेस कर रहे हैं, जिसकी वजह से डिले हो रहा है। तो बाकी सभी पैसेंजर्स को यही लगता रहा। फाइनली जाकर 5:46 पर यह फ्लाइट लैंड करती है। सियाटल की एयरपोर्ट पर ऊपर की इंस्ट्रक्शंस के अनुसार प्लेन को मेन टर्मिनल की बिल्डिंग से दूर पार्क किया जाता है। सिर्फ एक एयरलाइन का रिप्रेजेंटेटिव प्लेन के पास आता है, पैसे का बैग और पैराशूट्स लेकर। जब चारों पैराशूट्स और $2 लाख से भरा बैग कूपर को दे दिया गया, तो उसने इजाजत दी कि सभी पैसेंजर्स और फ्लाइट अटेंडेंट्स प्लेन छोड़कर जा सकते हैं, सिवाय पायलट और एयर होस्टेज टीना मकलो के। इसके बाद प्लान के अनुसार रिफ्यूल किया जाता है और ये फ्लाइट दोबारा से उड़ान भरती है। इस बार प्लेन में सिर्फ पायलट्स बैठे हैं और उनके साथ कूपर, और कूपर दोबारा से इंस्ट्रक्शंस देना शुरू करता है। पायलट को कि कहाँ जाना है, किस स्पीड पर प्लेन को उड़ाना है और किस एंगल पर, उसने इस सब के बारे में अच्छी तरह से रिसर्च कर रखी थी। वो कहता है कि प्लेन को मैक्सिको सिटी की तरफ ले चलो और हवा में 10,000 फीट की हाइट पर प्लेन को उड़ाना, विंग्स की जो पोजीशन है वो 15 डिग्री पर होनी चाहिए और प्लेन की स्पीड जितनी धीरे हो सके उतनी धीरे होनी चाहिए। पायलट्स कूपर को बताते हैं कि अगर हम इन कॉन्फ़िगरेशन के साथ उड़ेंगे तो हम कभी मैक्सिको सिटी नहीं पहुंच पाएंगे।
क्योंकि इतना फ्यूल ही नहीं है प्लेन में। लेकिन कूपर को इसकी कोई चिंता नहीं थी। कूपर ने कहा, जैसा मैंने कहा है वैसे ही उड़ते रहो। अब आगे जो होता है वो बिल्कुल कोई सोच नहीं सकता था, किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं है। कूपर टीना को कहता है कि वो कॉकपिट में चली जाए और दरवाजा बंद कर ले। अब प्लेन के पूरे पीछे वाले हिस्से में कूपर इकलौता इंसान बचता है। ये अपने पैराशूट निकालकर तैयारी करता है और प्लेन से छलांग मार के निकल जाता है। डाइव करने की कुछ ही मिनटों बाद कॉकपिट में एक वार्निंग लाइट जलती है। ये इशारा करता है कि प्लेन में पीछे का स्टेयर खुल चुका है। ये उस जमाने की इस प्लेन की बड़ी खास बात थी। बोइंग 727 प्लेन्स में एक पीछे का स्टेयर केस होता था। फोटोस में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से पीछे से एक सीढ़ियां बाहर आती थी। कूपर ने प्लेन की इन्हीं सीढ़ियों को खोला और पैराशूट और पैसे के साथ बाहर छलांग मार दी। पायलट और एयर होस्टेस ने ऐसा होते हुए तो नहीं देख, क्योंकि वो सब कॉकपिट में थे और इस जमाने में कॉकपिट में ऐसा कोई होल या ग्लास जैसे चीजें नहीं होती थी जिससे बाहर देखा जा सके। लेकिन तभी कुछ देर बाद पायलट्स ने ये महसूस किया कि प्लान का पिछला हिस्सा ऊपर की तरफ टिल्ट हो गया है। इसका मतलब ये है कि प्लेन के पिछले हिस्से में जो दरवाजा है वो खुल चुका है और बाहर की हवा प्लेन के अंदर बड़ी तेजी से घुस रही है, जिससे प्लेन का बैलेंस बिगड़ रहा है। इससे निपटने के लिए एक एयर होस्टेज कॉकपिट के बाहर आती है और बड़ी मेहनत और मशक्कत के बाद उस दरवाजे को बंद करने में कामयाब होती है। इसके बाद प्लेन के पायलट्स प्लेन तो कंट्रोल में लेते हैं और नज़दीक नेवाडा के शहर रेनो में सेफली लैंड कर लेते हैं, क्योंकि एयरपोर्ट अथॉरिटी को पहले से ही प्लेन हाईजैकिंग की बात पता चल गई थी। प्लेन के रेनो एयरपोर्ट पर लैंड होते ही पुलिस और इन्वेस्टिगेशन टीम प्लेन की जांच में लग जाती है। लेकिन पुलिस और टीम हैरान तब रह जाती है जब प्लेन में कूपर का कोई नामोनिशान नहीं मिलता। पुलिस को सिर्फ वहां से पैराशूट के फटे हुए कुछ टुकड़े और एक क्लिप लगी टाई मिलती है, जिसका यूज किया था कूपर ने अपने पैसों के बैग को कवर करने के लिए, ताकि जब वो प्लेन से छलांग लगाएं तो पैसे बैग से निकलकर ऊपर हवा में बिखर न जाए। इसके अलावा प्लेन में कूपर के कुछ पर्सनल चीजें मिलती है। प्लेन की टिकट जिसमें उसका नाम डैम कूपर लिखा था, कुछ सिगरेट के बट्स जिसे स्मोकिंग करने के बाद उसे सीट के साइड में क्रश कर रखा था। क्योंकि उस टाइम प्लेन के अंदर स्मोकिंग अलाउड थी तो पैसेंजर्स प्लेन में भी स्मोकिंग कर सकते थे। इसके अलावा कूपर की तरह सब गायब थे, जैसे रुपयों से भरा बैग, पैराशूट और जिस बैग में बम था वो बैग भी गायब था। काफी बारीकी से इन्वेस्टिगेशन करने पर पता चला कि कुछ फिंगरप्रिंट मिले हैं जो प्लेन में मौजूद किसी भी पैसेंजर या क्रू मेंबर के नहीं थे। इसके बाद पुलिस और एडमिनिस्ट्रेशन कूपर को ढूंढने के लिए एक 45 साल लंबा सर्च ऑपरेशन चलाती है, जिसे साल 2016 में जाकर बंद कर दिया जाता है।
वजह ये बताई जाती है कि इतनी सारी सर्च ऑपरेशन करने के बाद कूपर का कोई पता नहीं मिल सका, ना ही कोई सबूत, जिस वजह से इस ऑपरेशन को अब रोक दिया जा रहा है। इसे दुनिया की हिस्ट्री में अब तक का सबसे रहस्यमयी और unsolved प्लेन hijack माना जाता है। इस hijack को लेकर आज भी कई सवाल है कि आखिर कूपर कौन था, वो कहाँ गया, उसके साथ क्या हुआ, क्या वो पैसे पुलिस वापस रिकवर कर पाए। इस इंसिडेंट की एक खास बात है कि इस hijack के बारे में प्लेन में सफर कर रहे किसी भी पैसेंजर को कुछ पता नहीं था और ये प्लेन hijack ऐसा इंसिडेंट था कि इसमें किसी भी पैसेंजर या क्रू मेंबर की जान नहीं गई, ना ही किसी को कोई चोट आए। इसके बाद FBI ने इन्वेस्टिगेशन की ओर एक रिपोर्ट करी कि जब कूपर ने प्लेन से छलांग लगाई तब कूपर ने सारे पैसे अपने शरीर में बांध लिया था पैराशूट और रस्सियों से। इसी वजह से शायद कूपर ने एक्स्ट्रा पैराशूट की डिमांड करी थी। दो पैराशूट लेकर कूपर प्लेन से कूदा था और इसकी जानकारी पुलिस को थी कि वो एक्चुअल कौन सी जगह पर गिरा होगा। वाशिंगटन के साउथ वेस्ट के इलाके में कूपर के मिल सकने की आशंका को लेकर इन्वेस्टिगेटर और एक्सपर्ट्स ने कहा कि इस जगह पर उतरने के बाद कूपर का बचना नामुमकिन है, क्योंकि 10,000 फीट की ऊंचाई से कूदना, वो भी अंधेरे में रात के 8 बजे, क्योंकि नीचे जंगल थे और लाइट का कोई सोर्स ना होने की वजह से कुछ दिखेगा भी नहीं। कूपर ने नॉर्मल कपड़े पहने थे, जबकि इतनी ऊंचाई से डाइव लगाने के लिए स्पेशल सूट की जरूरत होती है। कहते हैं कूपर जब कूदा तो नीचे गिरते टाइम विंड स्पीड 320 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही थी और अमेरिका में नवंबर के महीने में ठंडी जबरदस्त पड़ती है, तो इस हिसाब से अगर कूपर किसी लेक में भी गिरता है तो वो बच नहीं पाएगा, क्योंकि इतने माइनस टेम्परेचर में कुछ ही देर में इंसान हाइपोथर्मिया की वजह से नहीं बच पाएगा। और जो वजन था जो उसने अपने बॉडी से बांध रखी थी, उसके साथ स्विमिंग करना नामुमकिन था। लेकिन इस इंसिडेंट के कुछ साल बाद एक्सपर्ट के ये सारे कंक्लूजन फेल साबित होते लगे, क्योंकि कूपर के इंसिडेंट के बाद ऐसे 4 से 5 इंसिडेंट और हुए, और वो भी कूपर से ज्यादा बदतर कंडीशन में, लेकिन वो सारे के सारे लोग इतनी ऊंचाई से गिरने के बाद भी सरवाइव कर गए। हालांकि बाद में वो सारे पकड़े गए। इन सब को देखते हुए FBI की टीम ने सोचा कि जब ये सब बच सकते हैं तो कूपर भी बच सकता है। हालांकि पुलिस उस जगह पे सर्च ऑपरेशन चला ही रही थी जहां अंदाजा था कि कूपर यही लैंड किया हो सकता है, लेकिन अब तक पुलिस के हाथ कुछ नहीं लग पा रहा था। ना कूपर के कपड़े, ना पैराशूट का कोई टुकड़ा और ना ही वो $20 के नोट जिससे ये कंफर्म हो सके कि वॉशिंगटन के लेक मेरविन में कूपर की लैंडिंग इसी फॉरेस्ट में हुई हो। इसे कंफिग्योर करने के लिए FBI की टीम ने डमी प्रैक्टिस भी करी, सेम उसी हाइट में उसी स्पीड में प्लेन उड़ाकर उसमें से उतने ही वेट का डमी गिराकर भी देखा, फिर भी बात बनी नहीं। अब लास्ट में एक ऑप्शन बचा था पुलिस के पास। उन्होंने उन सारे नोटों के नंबर लोकल न्यूज़ पेपर में छपवा दिए।
और कहा कि जो भी इन नंबरों के नोट सबसे पहले लाएगा उसे हम $1000 का इनाम देंगे। कहते हैं ये ऑफर 3 साल तक चला, लेकिन इन 3 सालों में नोट तो क्या, नोट का एक टुकड़ा भी नहीं मिला। फिर साल दर साल बीतते गए। फिर इस इंसिडेंट के 8 साल बाद साल 1979 में एक पायलट FBI से कांटेक्ट करते हैं, जिनका नाम था टॉम बोहन, जो एक कॉन्टिनेंट पायलट थे। टॉम ने बताया जिस रात कूपर ने प्लेन hijack किया उस रात टॉम का प्लेन उस प्लेन से 400 मीटर दूर और 4000 फीट की ऊंचाई पर था। टॉम ने बताया कि उस रात बहुत भयानक तूफान चल रही थी, प्लेन को कंट्रोल करना भी मुश्किल हो रहा था और FBI ने जो कूपर की ड्रॉपिंग कैलकुलेशन की है वो सही नहीं है। वो टाइम जो था उसमें मैं ही बता सकता हूँ कि कूपर की एग्जैक्ट ड्रॉपिंग जोन क्या रही होगी। उन्होंने FBI को बताया कि एक्चुअल में कूपर की लैंडिंग वो सुगल के रिवर के आसपास ड्रेनेज एरिया रही होगी, तो आपको सर्च ऑपरेशन उसी एरिया में कंडक्ट करनी चाहिए। कुछ ही महीनों बाद पायलट टॉम की बातें सच होती है। एक 8 साल के बच्चे को कोलंबिया नदी के पास किनारे में कुछ नोट मिलते हैं और एक नोट की गड्डी मिलती है, जिसे पुलिस चेक करती है और इमीडिएटली कंफर्म हो जाता है कि ये वही 20-20 के नोट थे जो कूपर को दिए गए थे। पुलिस ने सारे नोट को अपने कब्जे में लिया और कुछ हिस्सा इस नोट का उस बच्चे को दे दिया। अब पुलिस और FBI की टीम उसी कोलंबिया रिवर के पास और सर्च में लग जाती है, लेकिन जो नोट उस 8 साल के बच्चे को मिले थे उसके अलावा उस पूरे एरिया में और कुछ नहीं मिला। पुलिस को जो पैसे मिलते हैं वो कुल $5,800 मिलते हैं। FBI agent Richard टोसो का मानना था कि कूपर उस रात इस नदी के ठंडे पानी में डूबकर मर गया होगा। इसके बाद कई लोगों ने खुद को कूपर बताए, लेकिन वो सब सिर्फ फेम पाने के लिए और लोगों की अटेंशन पाने के लिए किया गया एक ड्रामा था, जो कि बाद में क्लियर हो गया। इस कहानी की एक मजेदार बात यह है कि जिस बच्चे को पुलिस ने नोटों का कुछ हिस्सा दिया था इनाम के तौर पे, वो बच्चा बड़ा होकर साल 2008 में उसने कुछ नोटों का ऑक्शन किया और उससे उसे $37,000 मिले। क्योंकि लोगों में कूपर के बारे में इतना क्रेज था कि लोगों ने ऊंची बोली लगाकर उन नोटों को खरीदा। तो दोस्तों, इस कहानी के विलन कूपर के साथ जो भी हुआ वो आज भी एक रहस्य है, और क्या डैम कूपर उसका असली नाम था, ये राज भी उसके साथ ही चला गया। तो दोस्तों, कैसे लगी आपको ये मिस्टीरियस प्लेन hijacking की कहानी, कमेंट में जरूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आती है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। जय हिंद।